आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा First Name और Surname क्या होता है। जैसे आप यहाँ पे आप किसी पर वेबसाइट के ऊपर हो, एप्लीकेशन के अंदर अकाउंट बनाना हो, वेबसाइट पर अकाउंट बनाना हो, वहाँ पर आपसे आपका First Name और Surname पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्रिएट अ गूगल अकाउंट पर हम बेसिकली आप किसी वेबसाइट पर हो, यहाँ पे आपको First Name डालने के लिए बोला जाएगा और उसके बाद Surname. तो First Name का आ, क्या होता है और Surname क्या होता है वो मैं आपको आगे बता दूंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए सर, First Name यानी आपका खुद का नाम, ठीक है। आप जो भी अकाउंट बना रहे हैं उस अकाउंट पर कौन सा नाम किस तरीके से शो होगा वो यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है। जैसे आप फेसबुक की आईडी बनाते हैं तो भी आपको First Name पूछा जाएगा, तो वो आपके अकाउंट के ऊपर शो होगा ताकि आपको लोग पहचान सके, ठीक है। और दूसरी जो भी वेबसाइट है उसके ऊपर भी First Name इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपके नाम से ही वो वेबसाइट का अकाउंट क्रिएट होगा। तो यहाँ पे आप अपना नाम डाल देंगे, ठीक है, इस तरीके से। अब Surname यहाँ पे कभी-कभी ऑप्शनल लिखा आएगा, ऑप्शनल अगर लिखा आता है तो ये इम्पोर्टेंट नहीं है, इस बॉक्स को आप खाली छोड़ेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। Surname यानी आपका लास्ट नेम, आपका जो लास्ट नेम है, चाहे कुमार हो कुमारी हो आप लगाते हो या फिर वर्मा शर्मा जो भी आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं, Surname आपका जो भी है आ, वो आपको यहाँ पे लास्ट नेम, कभी कभी लास्ट नेम आता है, कभी कभी Surname आता है, तो वो आपको अपने नाम के लास्ट में आप जो लगाते हैं वो आपको यहाँ पे डाल देना है। अगर ऑप्शनल लिखा है तो आप इसे खाली छोड़ देंगे तो भी चलेगा, नेक्स्ट करेंगे या फिर कंटिन्यू करेंगे आपका जो बटन है तो भी चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम उसकी नहीं है। अगर आपको यहाँ पे वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।